नमस्कार दोस्तों अनुप इस्टेडी जोन में आपका स्वागत है डेली करेंट अफेर्स में आज हम लोग पढ़ेंगे 13 अप्रेल के करेंट अफेर्स तो चलिए बिना देर की वे चलते हैं पहले कोश्चन की तरह तो आज का पहला कोश्चन है हाल ही में फोस द्वारा जारी की गई युवा विलिनियर्स रिपोर्ट में सबसी युवा विलिनियर्स में पहले इस्थान पर कौन है तो वो हैं काईली जेनर काईली जेनर हैं ये कास्मेटिक की मालकिन है और साथ ही साथ रियालिटी टीवी इस अगला कोश्चन है हाल ही में अंतराष्टी मानों अंतरिक्ष उड़ान दिवर्स कम मनाया गया 12 अप्रेल को 12 अप्रेल यहो जनी दिवर्स के रुत में मनाया जाता है चलिए लेगए कुश्च में चलते हैं अम, हाल ही में लेग स्पीनर जैब की डूप्रीज का निधन हो गया, वक्त की सिदेश के खिलाड़ी थे तो वे थे जिंबाम्बे के ये जिंबाम्बे के बहुत पहले खिलाडी थे लेगी स्पीनर थे और साथी में ये जिंबाम्बे को स्वतन्त होने से पहले दख्षड अफ्रीका के लिए दो टेस्ट मैच भी इनोंने खेला था उसके बाद से फिर वहाँ पर जिंबाम्बे आपकरा का टाउ जौला मुखी निम्व में से किस देश में इस्थित है तो यह है इंडोनेसिया इंडोनेसिया में अभी हाल ही में इसमें बहुत भेंकर बिस्फोट हुआ था इसलिए यह चर्चा में रहा अभी इसके पहले भी वहां पर एक जौला मुखी है जिसमें प्रेशिया की राइधानी यह वो है जाकारता चलिए अगले कोचन चलते हैं अगला कोचन है हाल ही में केंद्र सरकार ने तमिलनाडू के साथ मिलकल एक पड़ाडाली की सुरुवात की है इस पड़ाली का नाम क्या है तो इस पड़ाली का नाम है इंटर एक्टिव आइस रिस्पॉंस यह जो इंटर एक्टिव आइस रिस्पॉंस है इसके माध्यम से जो भी ब्यक्ति है वो अपने बारे में जान संता है इसका मतलब यह हुआ कि जो केंद्र सरकार ने अभी कुछ दिन पहले आरग गिरसेतू एप लांच किया था उसी में इसको जोड़ा जाएगा और बहुत से जैसे जो ब्यक्ति हैं जिनको पता नहीं है कि उनके बारे में कि अभी आपको जनकारी प्राप्त करना है कि आपके अंदर उसका पॉजिटिव है या निगेटिव है तो आप इसके माध्यम से इंटरेक्टिव वाइस रिस्पॉंस के इसके माध्यम से एक आपको नंबर मिलेगा उस पर आपने इसकाल करेंगे तो सारी चीजें आपके बारे में वो बता देगा तो यह है इंटरेक्टिव वाइस रिस्पॉंस चलिए अगले ख्वेश्म चलते हैं अगला है चाइना निम्न में से किस देश को पीछे छोड़कर अंतराष्टिय पेटेंड का सिर्ष आवेदक बन गया है तो यह छोड़ा है इसने अमेरिका को अमेरिका को चाइना ने इस साल 58,990 अवेदन किया था पेटेंड के लिए और इसके पहले अमेरिका हमेशा से हाइस पे रहता था अब यह दूसरे नंबर पे चला गया है और बात करें चाइना की तो चाइना की जो राजधानी है वो है बीजिंग चाइना में और भी ज्यादा चर्चा में रहा है चाइना वहां के जो बुहान सहर वहां से कोरोना का उत्पत्ति माना जा रहा है और आज देख रहे हैं कि पूरे बीशो में इसने अपना पैर जमा लिया है और इसे काफी लोगhood ले संख्रें में लोग मराल पी गया हैं और ले गजै bashk वी हए और बात कर uh themarkt- apply तुर्छ राज़ानीा वहाई वह तो किरह परेटन नहीं रहेगा पेट में घ्ल्ठी से टाइप हो गया है हाली में राष्टिये दीवस कम मनाया गया यह मनाया गया ग्यार अप्रेल को जो पेट होता है यह पाल्तु जानवार होते हैं जैसे लोग कुटता बिय्लई स्टोफके रही वो था अमेरिका अमेरिका तो ग्यारा अपरेल को इसने सबसे पहले मनाया था तब से प्रतिवर्स राष्टी पेट दीवस मनाया जाता है चलिए अगले कोश्चम चलते हैं अगला कोश्चन है निमनलिखीट में से किसके द्वारा मोबाइल डाक्टर बूत चरक का विकास किय किन गया तो वह किया गया है तो रेल्वे के द्वारा जो के चरक है जो मोबाइल डाक्टर बूत जनी की जो चरक है चरक के माद्दय में से यह हम यह जन्य को सिर्फ एक बूत में जैसे कि आप लूग देखे होंगे कि एक्स-RAY वगएर जो निकालते हैं या भी जो फोटो ग्राफिक करते हैं तो अंदर एक बॉक्स में हाथ डालते हैं और अपना जो भी करना होता है करके फिर बाहर निकाल देते हैं तो उसी परकार से जो डाक्टर है अपना अंदर बैठा वोसल इंट्रेक्शन से दूरी बनाने क्यों बात हो रही है क्योंकि अभी प्रजेंट टाइम में जो कुरोना महमारी है यह एक दूसरे के संपल्ग से ही बढ़ रहा है तो इसको रोकने के लिए यह कदम उठाया गया है चलिए अगले प्वचिम चलते हैं अगला है अभी हाल ही में G20 और सधार उर्जा मुंत्रियों की अभासी बैठक आयोजित की गई इसकी अधिक्षिता किस के द्वारा किया गया तो इसकी जो अधिक्षिता किया गया हो है अब्दुल अजीज के द्वारा अगला कोचन है सोचता MOHUA एप निमनलिखित में से किस से संबंदित है तो वो है किंद्री अवास एवं सहरों के मंत्राले से संबंदित है अब यह सोचता MOHUA किसलिए चर्चा में है तो चर्चा में है कि यह COVID-19 से संकट जो COVID-19 है उसके संकट से निपटने के लिए इस एप को संसोधिस संस्क्रण करके मलब संसोधिस संस्क्रण के रूप में इसको लांच करने की गोश्रा किया गया है इसका मतलब यह हुआ कि इस परकार का एप बनाया जा चुका है इसमें संसोधन करके जोड़े दिया जाएगा तो यह जो ख़दम उठाया गया कि द्हाया है केंदी आवासें शहरों के मतलब इकम द्वहार है मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हैं।